नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
डिंपल कपाड़िया चाहती थी कि उनकी बेटी ट्विंकल खन्ना अक्षय कुमार से शादी से पहले लिव इन में रहे। डिंपल चाहती थी कि दोनों एक दूसरे को पहले समझ ले। अक्षय कुमार डिंपल के पास उनकी बेटी का हाथ मांगने गए थे। डिंपल ने कहा कि पहले तुम दोनों दो साल एक दूसरे के साथ रहो, अगर लगता है कि सब सही है फिर शादी भी कर लेना। ट्विंकल ने कहा कि उनकी मां शादीशुदा जिंदगी की चुनौतियों को समझती थी, इसलिए उन्होंने ऐसा सुझाव दिया। ट्विंकल खन्ना ने कहा, मुझे मेरी माँ ने अकेले पाला है, मेरे घर में कोई पुरुष नहीं था। मुझे काफी समय तक तो पता ही नहीं था कि घर में पुरुष भी रहते हैं। मैं उस सिस्टम में ही नहीं थी। माँ ने मुझे शादीशुदा जिंदगी की चुनौतियों के बारे में बताया। जब मेरे पति मेरा रिश्ता मांगने उनके पास गए तो उन्होंने हम दोनों को साथ रहने का ऑप्शन दे दिया। उन्होंने कहा कि दो साल साथ में रहकर देख लो, फिर शादी करना। कुछ रिपोर्ट्स में यह भी कहा जाता है कि डिंपल कपाड़िया किसी और वजह से अक्षय और ट्विंकल को लिव इन में देखना चाहती थी। दरअसल डिंपल के किसी जर्नलिस्ट दोस्त ने अक्षय के बारे में फेक न्यूज बता दी थी। उसने कहा कि अक्षय गे है। डिंपल ने इसी शंका को मिटाने के लिए दोनों को शादी से पहले साथ रहने का सुझाव दिया था। ये खुलासा खुद ट्विंकल खन्ना ने कॉफी विद करण में किया था। डिंपल की शर्त पर अक्षय ट्विंकल के साथ रहे और एक साल बाद शादी कर ली। दोनों ने जनवरी 2001 में शादी की थी। ट्विंकल ने बेटे आरव को 2002 में जन्म दिया। वहीं बेटी नितारा का जन्म 2012 में हुआ था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।